बिग बॉस सीजन 17 में अभिशेक कुमार की हालत देखकर बॉलिवुड आक्टिर रितेश देशमुक अभिशेक के सपोर्ट में आ गए हैं जिस तरीके से लगातार ईशा मालविया और समर्थ जुरेल अभिशेक को पोक कर रहे हैं इशा और समर्थ अभिशेक के पीछे हाथ धोकर पड़ गए हैं अभिशेक के मेंटल ट्रीटमेंट तक पर सवाल उठाया जाता है कि अपना इलाज आधा छोड़ कर आया है ये पागल है पागल है तू इस तरीके की बाते कही जाती है बाप का पागल लॉंडा तक कह दिया जाता है उसके बाद अब रितेश देशमुक ने अभिशेक के लिए स्टैंड लिया और कहा कि मेरा दिल अभिशेक के लिए पसीज जाता है माइ हाट गोज आउट टू अभिशेक हैश्टाग बिग बॉस सेवन्टीन जिहां रितेश देशमुक ने कर दिया है अभिशेक को सपोर्ट बता दें कि बॉलिवूड के वो सभी सितारे जो बिग बॉस सीजन सेवन्टीन को देखते हैं वो अभिशेक को सपोर्ट कर रहे हैं बिबी सीजन 17 में अगर किसी कंटेस्टेंट ने अभी तक सबसे ज्यादा हिम्मत दिखाई हैं जिसने सबसे ज्यादा बर्दास्ट की ताकट अपने अंदर पैदा की है वो अभिशेक ही हैं वरना इस तरह अगर किसी और को पोक किया जाता मेंटल मेंटल इलाज बीच में छोड़ कर आया है बाप का पागल लॉंडा तो शायद किसी का हाथ उचाता पांस को बताते चले कि एक एपिसोड में अभिशेक ने समर्थ पर हाथ उठा भी दिया है लेकिन ये हाथ अभिशेक ने तब उठाया जब पहले समर्थ ने अभिशेक को हाथ लगाया जिहां पहले समर्थ ने अभिशेक को हाथ लगाया उसके बाद अभिशेक ने जड़ दिया समर्थ को जोरदार मुक्का अभिशेक कुमार सही किया अब जो होगा देखा जाएगा झाल झाल